Hello and welcome to KG Club online study. हम लोग IGNOU के book BHIC 101 को देख रहे हैं, जिसका टाइटल है एंशिएंट इंडिया। हाँ, इंडियन एंशिएंट हिस्ट्री को हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक। इसका पहला यूनिट हम लोगों का चल रहा है जो कि है Geographical Regions and sources. आज हम लोग आगे पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने Geographical Regions देख लिया है। उससे आगे हम 1.3 में जब आएंगे आप अपने बुक में, तो वहाँ आपको मिल जाएगा uneven patterns of the emergence of historical regions. ठीक, कि Historical Regions का अनइवन पैटर्न कैसे सामने आता है, कैसे हम लोग देखते हैं इसको। देखिए यहाँ पे एक टर्म दिया गया है अनइवन पैटर्न। तो ये अनइवन बहुत इंपॉर्टेंट है कि अनइवन यहाँ पे क्यों कहा गया है, हम लोग इसे आराम से देखेंगे। देखिए क्यों कहा गया है। तो इंडिया हम लोग जान रहे हैं, पिछले लेक्चर्स में हमने देखा था कि इंडिया का टोपोग्राफी जो है वो अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरीके का है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो भी अनइवन पैटर्न इंडिया में देखने को मिलता है वो इन्फ्लुएंस होता है वहाँ के ज्योग्राफी के बदौलत। जैसा ज्योग्राफी होगा वैसा कल्चर वहाँ डेवलप होगा और उस तरीके से उस टाइमलाइन के तहत वहाँ पे डेवलप होगा। एक इंटरेस्टिंग बात मैं अगर बताऊँ जो इस बुक में कहा जा रहा है कि एक यहाँ देखिएगा आप, इंटरेस्टिंग हिस्टोरिकल सिचुएशन एक ऐसा है। फॉर एग्जांपल जब अगर हम बात करें second half of third millennium BC, मतलब second half of third millennium BC का मतलब क्या हुआ? मतलब आप, आप देख सकते हैं कि 2500 BCE से लेकर के, आ, 2000 BCE तक, ओके। तो इस, इस टाइम के बारे में कहा जा रहा है कि इस वक्त जब इस एरिया में थोड़े से आप इस एरिया में आ जाइए, इन सारे एरिया में यहाँ जैसे मेसोलिथिक कल्चर था, अब मेसोलिथिक कल्चर ये स्टोन के टूल्स के हिसाब से कल्चर को बांटा गया है। तो आगे हम लोगों को पढ़ने के लिए मिलेगा, तो इसमें उतना घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो बस यहाँ नॉर्मल हल्के वर्ड में समझ लीजिए, आगे डिटेल से पढ़ाया जाएगा कि ये मेसोलिथिक कल्चर मानिए इस एरिया में था, नियोलिथिक कल्चर इस एरिया में था, नियोलिथिक मेसोलिथिक से आगे था, जब टूल्स और भी, आ, प्योर तरीके से फिनिश्ड टूल्स मिलते थे तो वो नियोलिथिक कल्चर में ऐसा था। तो जब इस गुजरात वाले एरिया में मेसोलिथिक मिलता था, उसी वक्त डेक्कन के इस एरिया में नियोलिथिक मिलता था, और इसी वक्त ये जो हमारा एरिया है, अगर मैं ऐसे बना दूँ तो ये जो हमारा एरिया है पूरे के पूरे, ये जहाँ से इंडस रिवर बहती है, सरस्वती निकलती है, तो ये पूरे एरिया में उस वक्त एक developed, well developed advance culture develop कर रहा था, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हड़प्पा। हड़प्पा कल्चर जिसे हम लोग बोलते हैं, जिसको हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में सिंधु सभ्यता कहते हैं। तो जिस वक्त सिंधु सभ्यता बहुत एडवांस तरीके से इस एरिया में चल रहा था, उसी टाइम में यहाँ मेसोलिथिक था, यहाँ नियोलिथिक, नियोलिथिक था। अगर क्रोनोलॉजी के तरह देखें तो ये पहले आया, फिर ये आया और फिर इसे आना चाहिए। लेकिन जब किसी एरिया में पूरी तरह से एडवांसमेंट नहीं आया था, उस वक्त ये एरिया काफ़ी ज़्यादा एडवांस था। बस इसलिए कहा गया है अनइवन पैटर्न। आप देख रहे हैं कहीं कम एडवांस है, कहीं उससे थोड़ा ज़्यादा एडवांस है, कहीं बहुत ज़्यादा एडवांस है। तो बस यही है अनइवन पैटर्न के बारे में जो बुक में कहा गया है, जो जितना हम लोगों को जानना है। ओके, कुछ एरिया ऐसे थे, अगर हम बात कर लें पूरे के पूरे, पूरे के पूरे तीन हज़ार बीसी, घबराना नहीं है, आगे ये सब कुछ पढ़ने के लिए आएगा, हम लोग डिटेल सब कुछ पढ़ेंगे। तीन हज़ार बी सी ई से लेकर के अगर हम दो हज़ार बी सी ई तक की बात कर रहे हैं, तो इस वक्त कुछ एरिया साउथ में ऐसे थे जहां आयरन, आयरन एज के तहत वहाँ का सोसाइटी दिखना शुरू हो गया था, लेकिन इस एरिया में अभी आयरन का कोई भी जानकारी यहाँ पर नहीं था और थोड़ा बहुत जानकारी यहाँ पे मिलना स्टार्ट हो गया था। तो देख रहे हैं किस तरीके से कहीं बहुत ज़्यादा एडवांस है, कहीं उससे कम, कहीं बहुत ज़्यादा कम। तो एक फिक्स तरीके से ऐसा नहीं है कि ऑल ओवर इंडिया में एक जैसा एडवांसमेंट देखने को मिला है, हर जगह अलग-अलग तरीके का एडवांसमेंट देखने को मिला है। बस यही है uneven pattern of the emergence of historical region. अब बात ये आती है कि इस नॉर्थ वाले एरिया में इतना एडवांसमेंट क्यों देखने को मिला। तो कल्चर कहीं भी कैसा भी डेवलप हुआ हो, लेकिन इस एरिया में आप देख सकते हैं कि ये एक तरीके से उपजाऊ एरिया है, ट्रांसपोर्ट है, यहाँ गंगेटिक प्लेन इस एरिया में मिलता है। तो ये सारा एरिया जल्दी डेवलप किया, जल्दी अर्बनाइजेशन यहाँ पे आया, क्योंकि यहाँ पे रिसोर्स बहुत ज़्यादा था। लोग आ कर के जगह जगह से यहाँ आके बसना बसने लगे। यहाँ के लोग तो यहाँ थे, बाकी सब जगह से भी लोग आकर के यहाँ पे बसे। तो इस एरिया में रहने के वजह से यहाँ पे एक सोसाइटी पनपा, फिर वहाँ से और उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ, एग्रीकल्चर हुआ, उसके साथ साथ ट्रेड बढ़ने लगा, कुछ ट्रेडर उभर के आए जो स्कल्पचर का काम करते थे, कारीगर ढेर सारे उभर के आए, तो ये एक मार्केट बन गया। हम्म, इस एरिया को भी ले लीजिए, ये एक मार्केट बन गया, इसलिए ये एरिया जल्दी क्या होता है तो एडवांस होता है। ठीक, कोई भी एरिया को एडवांस करने के लिए पूरी तरह से यहाँ का ज्योग्राफिकल कंडीशन जिम्मेदार है। यहाँ का ज्योग्राफिकल कंडीशन ही इस तरीके से है कि यहाँ पे एडवांसमेंट बहुत जल्दी आई। बस इतना ही जानना है अपने लोगों को, ओके। उसके बाद एक और पॉइंट आता है, मैं इसे पहले इरेज कर देता हूँ, उसके बाद देखते हैं। इंडिया का ये वाला एरिया, हम्म, इंडिया का ये वाला एरिया देखिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ठीक, इस एरिया में कहा जा रहा है कि कभी भी ज्योग्राफिकल कंडीशन यहाँ इस तरीके का है, इतना घना जंगल है, कुछ पठारी एरिया है, यहाँ पे पहाड़ है, तो इस वजह से ये एरिया कोई भी आम आदमी या फिर एक सोसाइटी के तहत कॉलोनाइज नहीं किया गया, ये कभी भी कॉलोनाइज नहीं किया गया। इवन जब अंग्रेज़ भी आते हैं तो इस एरिया पे अपना अथॉरिटी नहीं दिखाते हैं, तो इस वजह से ये एरिया क्या हो गया, तो आइसोलेटेड एरिया हो गया, ये एरिया आइसोलेटेड एरिया हो गया और यहाँ पे ट्राइब्स आकर के बसने लगे और ये ट्राइब का एक अच्छा सा सेंटर बन गया। तो ये हो गया ट्राइबल सेंटर, ठीक है, क्योंकि ये एरिया काफ़ी आइसोलेटेड था, यहाँ पे घनी घने जंगल हैं, पहाड़ है, कुछ पठार के पार्ट हैं, तो यहाँ पे आम इंसान जा कर के अपना जीवन यापन करना सही नहीं मानते। जिनको भी करना है वो नदी वाले एरिया में रहना पसंद करते हैं ताकि अच्छे तरीके से उनका लाइफ स्टाइल फल फूल सके। तो ये एरिया हो गया ट्राइब्स का, ठीक है, जनजाति का जिसको हम बोलेंगे, ये एरिया उसका हो गया और वो इस एरिया में रहना शुरू कर दिए। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं द नेचर ऑफ रीजन्स, ठीक, द नेचर ऑफ रीजन्स क्या कहता है उसे भी देख लेते हैं। वही चीज़ें जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, बस उसी को थोड़े हल्के से डिटेल से एग्जाम्पल के साथ डिस्क्राइब करते हैं। तीन तरह के रीजन होते हैं, ठीक। एक, एक रीजन आपको हो जाता है पेरेनियल न्यूक्लियर रीजन, हम्म, जैसे पेरेनियल रिवर होता है, जैसे गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, हाँ, जो कभी नहीं सूखती, जो बहती रहती है, वो आज भी बह रही है। उसी तरीके से पेरेनियल न्यूक्लियर रीजन था जो लगातार डेवलप करता चला गया, ठीक। एक होता है रिलेटिव आइसोलेशन वाला रीजन, ठीक, जो पेरेनियल, आइसोल पेरेनियल रीजन, और एक होता है आइसोलेशन रीजन। हमने आपको आइसोलेशन रीजन अभी बताया था कि जहाँ पे ट्राइब्स क्या हुए, डेवलप करना शुरू किए, क्योंकि वहाँ पे लोगों का आना जाना कम था। वो दोनों के बीच का जो ये ट्रांजिशन एरिया होता है, बस ये होता है रिलेटिव आइसोलेशन वाला एरिया।
ठीक, तो रिलेटिव आइसोलेशन उतना नहीं है, एरिया ऑफ आइसोलेशन हमने डिस्कस कर लिया। अभी हम पेरेनियल न्यूक्लियर रीजन को देखते हैं कि वो क्यों इतना फला फूला, ठीक, और क्यों कोलैप्स भी हुआ, तो उसे हम लोग अभी देखेंगे। तो जैसे कह रहा है कि in Indian history we see the early emergence of some regions as perennial bases of power. ठीक, पेरेनियल, पेरेनियल बेस वही बना, इतना ध्यान में रखना है जब भी पेरेनियल बेस की बात आती है तो पेरेनियल बेस वहाँ बना जहाँ पेरेनियल रिवर बह रही थी, गंगा बह रही थी, ठीक, यमुना बह रही थी, हाँ, सरस्वती, इंडस जो भी है, इस एरिया में क्या हुआ, पेरेनियल रीजन आकर के बसा। ओके, और फिर यहाँ पे एक पावर जनरेट हुआ, लोग यहाँ आकर रहने लगे, ठीक, खेती करना शुरू किया, व्यापार करना शुरू किया, तो यहाँ पे एक सोसाइटी डेवलप किया जो मॉडर्न बना और उसको रूल करने के लिए ढेर सारे पॉलिटिकल एक्टिविटी यहाँ पे अब पनपना शुरू हो गया। और वही बाद में धीरे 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 राजा रजवाड़ा जो हम लोग देख रहे हैं वो सब पनपना शुरू हुआ और एक बड़ा सा विशाल साम्राज्य फिर आगे हम लोग देखेंगे कि डेवलप करना शुरू होता है और वो उसी एरिया में शुरू होता है जिस एरिया में रिसोर्स भरपूर होता है, चाहे मौर्य हो, गुप्त हो, आगे सब कुछ देखने को मिलेगा। ठीक, तो यहाँ पे जैसे कह रहा है यहाँ इम्पॉर्टेंट सेंटर ऑफ पावर बनता गया, कौन सा, पेरेनियल रिवर वाला एरिया। पेरेनियल रिवर कौन कौन सा था, तो गंगा था, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सारे एरिया जो थे वो पेरेनियल रिवर थे जहाँ पे अट्रैक्शन होता है ह्यूमन सेटलमेंट का, लोग यहाँ आकर बसना शुरू करते हैं क्योंकि रिसोर्सेज से भरपूर एरिया ये सब है और उस वक्त था भी, ठीक है, क्योंकि रिसोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। अब यहाँ एक क्वेश्चन उठता है, can geography and environment be taken as a same kind of prime movers? क्या ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के वजह से जो मूवमेंट होता है क्या वो रियल है? तो अगर हम लोग देखें तो हिस्टोरियंस का कहना है कि history can not be perceived in terms of geographical determinism. बिना ज्योग्राफिकल एरिया के, बिना ज्योग्राफिकल फैक्टर के हिस्ट्री को हम लोग नहीं जान सकते। इसलिए, इसलिए किसी भी हिस्ट्री को अगर आप पढ़ने जाते हो तो खास करके एंशिएंट हिस्ट्री, क्योंकि हम लोग यहाँ बिगिनिंग से पढ़ रहे हैं, शुरू से पढ़ रहे हैं, तो उसे पढ़ने के लिए अभी हम लोग ज्योग्राफिकल रीजन देख रहे हैं। इसको देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ज्योग्राफिकल रीजन जब तक हमें पता नहीं रहेगा हम लोग हिस्ट्री को, इतिहास को समझ नहीं पाएंगे। तो यही बात कहा गया है कि बिना ज्योग्राफी के हम लोग हिस्ट्री को तय नहीं कर सकते, बिना ज्योग्राफी के हिस्ट्री तय नहीं किया जा सकता। जैसे एग्जाम्पल में आप हड़प्पन सिविलाइजेशन को देख लीजिए, ठीक है, ये एक पेरेनियल रिवर के पास था, हाँ, इंडस रिवर के पास था, सरस्वती रिवर के पास था। और ये फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन है, मतलब ये इतना फला फूला इस एरिया में कि ये फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन कहलाया। सबसे पहले अर्बनाइजेशन हड़प्पा में ही होता है, इसलिए इसे फर्स्ट अर्बन सिविलाइजेशन तक कहा गया। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ज्योग्राफी काफ़ी सही था, बगल में नदी है, आ, तो लैंड काफ़ी क्या होगा, फर्टाइल होगा। लैंड फर्टाइल होगा तो प्लाइंग होगा, प्लाइंग होगा तो यहाँ पे प्लाइंग करके ही फसल को उपजाया जाएगा, ठीक है, फसल उपजाया जाएगा। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि प्लॉइंग ज़्यादा हो रहा है, एक्सटेंसिव यूज ऑफ प्लॉ, ठीक है, हल ज़्यादा जोता जा रहा है, एग्रीकल्चरल सरप्लस बढ़ता जा रहा है क्योंकि नया नया टेक्नोलॉजी, अब सोसाइटी पनपा, मॉडर्न सोसाइटी है ये, है ना, अर्बन सिविलाइजेशन है, तो नए नए टेक्नोलॉजी को वो लाएगा और न्यू टेक्नोलॉजी से डेवलपमेंट देखने को मिलेगा, ठीक। उसके बाद ढेर सारे रेनी क्रॉप यहाँ पे उगेंगे, प्लॉ प्लॉइंग किया जाएगा तो वीट, बार्ली, राइस, ये सब यहाँ पे देखने को मिल रहा था, ठीक। अब क्योंकि इतनी कुछ हुआ तो एग्रीकल्चरल सरप्लस जायज़ है कि एग्रीकल्चर फला फूला तो सरप्लस होगा, ठीक है, और टाउन का स्टेबलाइजमेंट हुआ, ये लोग हम लोग बार बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक। अब टाउन डेवलप हुआ, एग्रीकल्चर का सरप्लस हुआ। देखिए एक होता है एग्रीकल्चर हम लोग खाने के लिए करते हैं, जितना हम लोग खाने के लिए करते हैं वो हमारी हुई खेती, ठीक। एक होता है एग्रीकल्चरल सरप्लस, सरप्लस वो हुआ कि जितना हम लोग खाते हैं उतना तो है ही, और एक्स्ट्रा भी हम लोगों को बच जाता है जिसको हम लोग क्या करते हैं, एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो अब हम लोगों को क्योंकि एग्रीकल्चरल सरप्लस होने लगा, ठीक है, तो एक्सचेंज शुरू हो गया, ठीक है। कहाँ, तो लॉन्ग डिस्टेंस, हाँ, मेसोपोटामिया तक एक्सचेंज होता था, ठीक। तो सीरिया, ईरान, इराक वाले एरिया में वहाँ पे ट्रेड होता था, तो लॉन्ग डिस्टेंस में एक्सचेंज होने लगा। अब क्योंकि अब ये बाट शॉर्ट डिस्टेंस का ट्रेड तो छोड़िए, अब लॉन्ग डिस्टेंस का ट्रेड चल रहा है, तो लॉन्ग डिस्टेंस का ट्रेड चलेगा तो रिकॉर्ड तो मेंटेन करना पड़ेगा। अब रिकॉर्ड जो मेंटेन करना पड़ रहा है तो बस समझिए लिटरेसी वहाँ की, वहाँ पे वहाँ के लोग लिटरेट हो रहे हैं, वहाँ के लोग अब गुना भाग करना सीख रहे हैं, वहाँ के लोग अब स्क्रिप्ट यूज़ करने लगे हैं, आ, किस चीज़ से हम डिनोट करें, तो वो एक तरह से पढ़ा लिखा समाज पनपना शुरू हो गया। अब देख रहे हैं एक पेरेनियल रिवर के पास सोसाइटी बसा, एग्रीकल्चर हुआ, न्यू टेक्नोलॉजी आया, एग्रीकल्चर सरप्लस हुआ, तो ट्रेड हुआ लॉन्ग डिस्टेंस का, लॉन्ग डिस्टेंस का ट्रेड हुआ, जैसे एक्सपोर्ट हुआ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट जब शुरू हुआ तो रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ा, और रिकॉर्ड अगर मेंटेन करना पड़ गया तो वहाँ के लोग लिटरेट होने शुरू हो गए, ठीक। तो एविडेंस ऑफ लिटरेसी हमें हड़प्पा से देखने को मिलता है। ढेर सारे स्क्रिप्ट यहाँ देखने को मिले हैं, एबव थ्री थाउजेंड से ऊपर के स्क्रिप्ट देखे हैं। सबसे लंबा स्क्रिप्ट तो इवन वन ट्वेंटी फाइव साइन सबके हैं। तो ये सब अभी पढ़ा नहीं गया है, लेकिन यही यहाँ ये शो करता है कि वहाँ की लिटरेसी, वहाँ के लोग लिटरेट थे, वहाँ के लोग टर्म यूज़ करते थे, एक स्क्रिप्ट था वहाँ के लोगों को जिससे वो रिकॉर्ड मेंटेन करते थे, ऑफिशियल रिकॉर्ड जो होता था। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि ज्योग्राफी किस तरह से एक ज्योग्राफिकल रीजन की वजह से सोसाइटी कितना ऊपर पहुँच चुका है, सोसाइटी का ग्राफ कितना ऊपर जा चुका है। इसलिए ज्योग्राफिकल रीजन अफेक्ट करता है किसको, तो हिस्ट्री को। तो हम कह सकते हैं कि हिस्ट्री जो है वो ज्योग्राफी, ज्योग्राफी जो है वो ज्योग्राफी के बिना हिस्ट्री नहीं हो सकता। अब जैसे देखिए अभी हम लोगों ने हड़प्पा को as a first urban civilization देखा, एक छोटे से एग्रीकल्चर से एक्सपोर्ट तक हमने देखा, लिटरेसी तक देखा। अब फिर एक ज्योग्राफी, ज्योग्राफिकल चेंज होता है और ये हड़प्पा पूरी तरह से तबाह हो जाती है। वो कैसे होता है हम लोग देखते हैं। जैसे देखिए सरस्वती रिवर क्या होती है, समय के साथ साथ सूख जाती है, हाँ सूखना शुरू हो गया, बाढ़ आना शुरू हो गया हड़प्पन रीजन्स में, ढेर सारे हड़प्पा के रीजन थे, ये सब हम लोग आगे अच्छे से पढ़ेंगे, बस आप लोग जुड़े रहें, ठीक। उसके बाद फ्लड, फ्लड आ गया इंडस में, क्लाइमेटिक चेंज आया, ठीक है। अभी भी देख रहे होंगे क्लाइमेट चेंज कितना, कितना ज़्यादा मुद्दा क्लाइमेट चेंज को लेकर के भरा पूरा है। उस वक्त भी लॉन्ग डिस्टेंस तक समाज रहा, फ्लड आया, सरस्वती रिवर सूखने लगी और ये सब क्लाइमेट चेंज का एविडेंस दिखना शुरू हो गया। सैलिनेशन ऑफ एग्रीकल्चरल सॉइल, हाँ उपजाऊ मिट्टी अब क्या खारा होने लगा, क्यों? तो ड्यू टू इरिगेशन, इरिगेशन की वजह से मिट्टी में खारापन आने लगा। अभी भी आप लोग देखते होंगे पंजाब, पंजाब हरियाणा वाले एरिया में क्या है कि इतना ज़्यादा सिंचाई हुआ, इतना ज़्यादा सिंचाई हुआ कि वहाँ क्या हुआ, सैलाइन, वहाँ का जो मिट्टी है उसमें खारापन आना शुरू हो गया और मिट्टी में खारापन शुरू हो जाएगा तो फसल नहीं उपजेगा। इतने ज-, इतना ज़्यादा खारा है कि इवन वहाँ पे अगर आप, अ, वाटर का, वहाँ के वाटर को आप, अ, यूज़ भी करें तो लगेगा कि कितना खारा पानी है। तो यही चीज़ उस वक्त था, ओवर इरिगेशन की वजह से वहाँ की भी मिट्टी में खारापन आ गया, ठीक है। Over utilization of natural resource उस वक्त भी देखने को मिला, जो अभी भी दिख रहा है। आप अभी भी हम लोग देख रहे हैं ना, renewable resource, non renewable resource हम लोग देखते हैं। उस वक्त भी क्या हुआ, over utilization of natural resource हुआ, जिससे क्या हुआ, नेचुरल वेजिटेशन तबाह हो गया। एक लंबे समय तक समाज रहा, समाज ने वहाँ के नेचुरल रिसोर्स को बहुत ज़्यादा तरीके से यूज किया और वहाँ का वेजिटेशन तबाह हो गया और इस वजह से हमें कोलैप्स देखने को मिलता है कहाँ, तो इंडस सिविलाइजेशन में। तो किस तरह से हमने ज्योग्राफी को, ज्योग्राफी के वजह से किसी एक खास एरिया को हम लोगों ने ऊपर, ऊपर उठते हुए देखा और उसी ज्योग्राफी की वजह से ग्राफ नीचे भी आते हुए हम लोगों, हम लोगों ने देखा। तो ज्योग्राफी किस तरीके से अफेक्ट करता है किसी एरिया के हिस्ट्री को, हिस्टोरियंस इस बुक में, इस चैप्टर में यही बताने की कोशिश कर रहे हैं।
तो ये था आज हम लोगों ने रीजन्स के बारे में पढ़ा कि कैसे हिस्टोरिकल रीजन, कैसे ज्योग्राफी किसी रीजन को डिनोट करता है, रीजन को कैसे हम लोग ज्योग्राफी के मदद से वह उस जगह के हिस्ट्री को पहचान पाते हैं। तो ओवरऑल हम लोगों ने आज नेचर ऑफ रीजन देखा। तो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग लेकर के आएंगे sources, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो मैं अच्छे तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगा। तो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग वो लाएंगे और फिर ये यूनिट ख़त्म हो जाएगा। इस यूनिट में बस इतना ही था। और हाँ, इस यूनिट को अगर आप समझ गए, आप Geographical Region को समझ गए, आप ये एमरजेंस ऑफ Historical Region समझ गए, आगे जो मैं sources लेकर के आऊँगा अगर आप उस sources को समझ गए तो समझिए एंशिएंट हिस्ट्री आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। तो इस यूनिट को आप लोग अच्छे से देखें, एक बार में समझ में नहीं आ रहा है आप बार-बार देखें, बुक को स्टडी करें, फिर देखें। अगर आप इसे समझ गए तो आगे के यूनिट को समझने में उतनी परेशानी नहीं होगी और ये सारी चीज़ें काफ़ी आसान तरीके से हम लोग कवर कर लेंगे। तो आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।